हेलो प्यारे बच्चों, एक बार फिर आपका स्वागत है एनसीईआरटी गणित कक्षा 10 के अंदर। आज हम करेंगे चैप्टर 15 प्रायिकता प्रश्नावली 15.1 के शेष सवालों को। पहले वीडियो में हम प्रश्न संख्या 1 से लेकर 9 तक को हल कर चुके हैं। आप कई दिनों से इंतज़ार कर रहे होंगे, आपका इंतज़ार अब ख़त्म होता है। तो आइए शुरू करते हैं प्रश्न संख्या 10 से। प्रश्न संख्या 10 को पढ़ते हैं। एक पिग्गी बैंक में 50 पैसे के 100 सिक्के हैं, रुपये एक के 50 सिक्के हैं, रुपये दो के 20 सिक्के और रुपये पाँच के 10 सिक्के हैं। यदि पिग्गी बैंक को हिलाकर उल्टा करने पर कोई एक सिक्का गिरने के परिणाम समप्रायिक हैं, तो इसकी क्या प्रायिकता है कि वह गिरा हुआ सिक्का 50 पैसे का होगा, रुपये पाँच का नहीं होगा। तो बच्चों, यहाँ पिग्गी बैंक को हमें गुल्लक समझ सकते हैं। उसके अंदर कुछ सिक्के हैं जो 50 पैसे के हैं, एक रुपये के हैं, दो रुपये के हैं और पाँच रुपये के हैं। अब उसको गुल्लक को उल्टा कर दिया जाता है तो उससे कोई एक सिक्का गिरेगा तो गिरने का परिणाम है वो समप्रायिक है। समप्रायिक क्या होता है, मैंने पीछे बताया था आपको, जहाँ पर परिणामों की प्रायिकता क्या हो, समान हो। तो हमें प्रायिकता बतानी है कि वह गिरा हुआ सिक्का 50 पैसे का होगा या पाँच रुपये का नहीं होगा। तो आइए इसको सॉल्व करते हैं। तो बच्चों, हमारे पास 50 पैसे के सिक्कों की संख्या है 100, एक रुपये के सिक्कों की संख्या है 50, दो रुपये के सिक्कों की संख्या है 20 और पाँच रुपये के सिक्कों की संख्या है 10। तो हमारे पास कुल सिक्के कितने हो जाएंगे, यानी कुल सिक्कों की संख्या हमारे पास हो जाएगी 180 रुपये। उस गुल्लक के अंदर 180 सिक्के हैं। अब उसमें से एक सिक्का गिर जाता है तो परिणाम हमारे पास समप्रायिक हैं। तो हमें बताना है कि प्रायिकता क्या होगी कि गिरा हुआ सिक्का 50 पैसे का होगा। तो बच्चों, हमें प्रायिकता बतानी है पी, 50 पैसे का सिक्का, कि सिक्का जो गिरा है वो 50 पैसे का होगा, इसकी क्या प्रायिकता है। तो बच्चों, यहाँ 50 पैसे के सिक्का है जो, उसके अनुकूल परिणाम कितने हैं, 100, क्योंकि 50 पैसे को सिक्कों की संख्या हमारे पास 100 है, तो अनुकूल परिणाम हो जाएंगे 100 बटे कुल संभावित परिणामों की संख्या। कुल संभावित परिणाम हमारे पास कितने हैं, जितने कुल सिक्के हैं 180, तो 100 बटे 180, और ये हमारे पास आ जाएगा दस बटे अठारह, आगे और हल करेंगे इसको, पाँच बटे नौ। बहुत आसान है। अब सेकंड पार्ट में पाँच रुपये का नहीं होगा, इसकी क्या प्रायिकता है? तो बच्चों पाँच रुपये का नहीं होगा, इसके लिए हम पहले निकालेंगे प्रायिकता पाँच रुपये का होगा इसकी, क्योंकि पीछे हमने किया था कि पी ई जमा पी ई बार बराबर होता है एक। किसी घटना के घटने की प्रायिकता और ना घटने की प्रायिकता का जोड़ एक होता है। तो यहाँ पहले हम निकालेंगे पाँच रुपये का सिक्का होगा उसकी प्रायिकता, तो पी पाँच रुपये का सिक्का वो हमारे पास हो जाएगा। पाँच रुपये का सिक्का है, उसके अनुकूल परिणाम कितने हैं? वो है हमारे पास दस, क्योंकि पाँच रुपये के सिक्के कुल दस हैं, बटे कुल संभावित परिणाम हमारे पास हैं एक सौ अस्सी। तो ये हमारे पास आ जाएगा एक बटा अठारह। अब यहाँ से हम निकाल लेंगे पी पाँच रुपये का नहीं होगा, वो हो जाएगा हमारे पास एक घटा पाँच रुपये का सिक्का होगा उसकी प्रायिकता, यानी कि एक बटे अठारह। एक में से हम एक बटे अठारह को घटा देंगे, ये हमारे पास आ जाएगा सत्रह बटे अठारह। क्यों? क्योंकि हम यहाँ पर लिख देंगे कि पी ई जमा पी ई बार बराबर होता है एक के। प्रश्न संख्या ग्यारह है, गोपी अपने जल जीव कुंड में के लिए एक दुकान से मछली खरीदती है। दुकानदार एक टंकी जिसमें पांच नर मछली हैं और आठ मादा मछली हैं में से एक मछली यादृच्छा उसे देने के लिए निकालती है। देखिए आकृति के अंदर इसकी क्या प्रायिकता है कि निकाली गई मछली नर मछली है। तो बच्चों जल जीव कुंड वो होता है जिसके अंदर मछलियाँ पाई जाती हैं घर में शौक के लिए। तो उसके अंदर कुछ मछलियाँ हैं, पांच तो नर हैं और आठ मादा हैं, कुल मछली हैं उसके अंदर तेरह। अब उसमें से एक मछली को उसने यादृच्छिक निकाल लिया। यादृच्छिक मतलब कि बिना किसी पक्षपात के स्वतंत्रता पूर्वक। तो इसकी क्या प्रायिकता होगी कि निकाली गई मछली नर मछली है, यानी कि मछली निकालने की, नर मछली निकालने की प्रायिकता क्या होगी वो हमें बताना है। बच्चों यहाँ पर नर मछली है पाँच, मादा मछली है आठ, तो कुल मछली हमारे पास हो जाएंगी तेरह, तो कुल संभावित परिणाम हो जाएंगे तेरह। अब हमें प्रायिकता बतानी है नर मछली की, तो पी यानी प्रायिकता नर मछली वो बराबर हो जाएगी अब नर मछली के अनुकूल परिणामों की संख्या कितनी है? पाँच, क्योंकि नर मछली है पाँच। बटे कुल संभावित परिणाम वो हमारे पास है तेरह, तो पाँच बटे तेरह ये हो जाएगा। प्रश्न संख्या बारह है, संयोग के एक खेल में, कोई चांस का खेल है, एक तीर को घुमाया जाता है जो विश्राम में आने के बाद संख्याओं एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और आठ में से किसी एक संख्या को अंकित करता है। आकृति में देखिए, यदि ये सभी परिणाम समप्रायिक हों तो इसकी क्या प्रायिकता है कि वह तीर अंकित करेगा आठ को, एक विषम संख्या को करेगा या दो से बड़ी संख्या को करेगा तथा नौ से छोटी संख्या को करेगा, ये मैं बताना है। तो बच्चों ये खेल है, इसके अंदर चक्कर को घुमाया जाता है जिसके अंदर एक तीर का निशान होता है, तो वो तीर का निशान कहीं पर जाके रुक जाता है, तो उसके सामने उसके ऊपर लिखा होता है एक से लेकर के आठ तक लिखा हुआ है। तो वो तीर का निशान कहाँ पे जाके रुकता है वो हमें बताना है कि वो आठ को के सामने रुकेगा, इसकी क्या प्रायिकता है, एक विषम संख्या के सामने रुकेगा, इसकी क्या प्रायिकता है, दो से बड़ी संख्या के सामने रुकेगा जा कर के, इसकी क्या प्रायिकता है, और नौ से छोटी संख्या के सामने रुकेगा वो तीर का निशान, इसकी क्या प्रायिकता है। तो बारी बारी से सभी को हल करेंगे। तो बच्चों हमारे पास कुल संख्याएं हैं एक से आठ तक, यानी आठ संख्याएं। अब आठ आने की, यानी वो तीर का निशान आठ के सामने रुकेगा, इसकी प्रायिकता बतानी है। मैंने सभी भागों को पहले से लिख लिया है। तो पी आठ यानी आठ आने की प्रायिकता होगी हमारे पास। अब आठ के अनुकूल परिणाम कितने हैं? आठ के अनुकूल परिणाम तो एक है, क्योंकि आठ वहाँ पर एक ही बार अंकित है। बटे कुल संभावित परिणाम हमारे पास कितने हो जाएंगे? कुल परिणाम हमारे पास हैं जितनी कुल संख्याएं हैं आठ, तो एक बटा आठ हो जाएगा। सेकंड में है एक विषम संख्या। अब बच्चों एक से लेकर के आठ तक विषम संख्याएं कितनी होंगी? विषम संख्याएं वो होती हैं जो दो से भाग ना हो। एक है, तीन है, पाँच है और सात है। तो हमारे पास हो जाएंगी चार संख्याएं, तो अनुकूल परिणाम हो जाएंगे चार और कुल संभावित परिणाम हमारे पास हैं आठ, तो चार बटे आठ यानी एक बटा दो हो जाएगा। तीसरा है दो से बड़ी संख्या। बच्चों दो से बड़ी संख्या कौन सी है इनके अंदर? तीन है, चार है, पाँच है, छः है, सात है और आठ है। तो दो से बड़ी संख्या हमारे पास होगी छः, तो अनुकूल परिणाम हो जाएंगे छः और कुल परिणाम हमारे पास हैं आठ। इसको थोड़ा हल करेंगे, दो से काट देंगे, तीन बटा चार। फिर है नौ से छोटी संख्या। अब बच्चों यहाँ पर जितनी भी संख्याएं हैं सारी नौ से क्या हैं? छोटी। तो वो कहीं पर भी जाके रुके वो संख्या नौ से छोटी ही आएगी। तो नौ से छोटी संख्या के अनुकूल परिणाम कितने हो जाएंगे? आठ हो जाएंगे।
और कुल परिणाम कितने वो भी आठ हैं। तो आठ बटे आठ यानी कि एक। तो यहाँ पर नौ से छोटी संख्या के सामने रुकने की प्रायिकता है वो एक होगी, यानी सौ परसेंट कन्फर्म है ये कि वो जहाँ पर भी रुकेगा वो संख्या नौ से क्या होगी, छोटी। प्रश्न संख्या तेरह को पढ़ते हैं बच्चों। एक पासे को एक बार फेंका जाता है, निम्नलिखित को प्राप्त करने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। पासे के ऊपर आपको पता है बच्चों एक से लेकर के छः तक अंकित होता है, तो उसको एक बार फेंका गया है। तो जब भी पासे को एक बार फेंका जाता है तो जो कुल संभावित परिणाम होते हैं वो छः होते हैं। इस बात को दिमाग में बिठा लो अच्छी तरह से कि जब भी पासे को एक बार फेंकेंगे तो जो कुल संभावित परिणाम आएंगे वो छः आएंगे, और जब पासे को दो बार फेंकेंगे तो कुल संभावित परिणाम आएंगे छत्तीस। तो यहाँ पर एक बार फेंका गया है। एक अभाज्य संख्या और दो और छः के बीच कोई संख्या और एक विषम संख्या, ये आने की प्रायिकता क्या होगी वो बतानी है। तो यहाँ पर बच्चों कुल संभावित परिणाम हमारे पास हो जाएंगे छः। हमें बताना है अभाज्य संख्या की प्रायिकता, दो व छः के बीच कोई संख्या आने की प्रायिकता और एक विषम संख्या की प्रायिकता क्या होगी। तो बच्चों यहाँ पर मैंने पहले इनको लिख लिया है ताकि वीडियो ज़्यादा लंबा ना बने, तो आइए इनको कर लेते हैं। अभाज्य संख्या, पहले बच्चों देखो अभाज्य संख्याएं हैं कौन सी, एक से लेकर के छः तक, क्योंकि पासे पर एक से छः तक होता है। तो एक से छः तक अभाज्य संख्याएं कौन कौन सी हो जाएंगी, दो होगी, तीन होगी और पाँच होगी। दो, तीन और पाँच। अभाज्य संख्या बच्चों वो होती हैं जो अपने और एक के अलावा किसी से भाग ना हो, यानी जिनके केवल दो ही गुणनखंड हों, एक और खुद, और कोई गुणनखंड ना हो, वे कहलाएंगे अभाज्य संख्या। अभाज्य संख्या सबसे छोटी होती है दो, तो दो, तीन और पाँच, तीन अभाज्य संख्या हमारे पास हो जाएंगी। तो इसके लिए यहाँ पर अनुकूल परिणाम हो जाएंगे तीन और कुल संभावित परिणाम हमारे पास हैं छः। तो ये हमारे पास आ जाएगा तीन से काटने पर एक बटा दो। फिर अगला है दो व छः के बीच। अब बच्चों दो के और छः के बीच में है तीन, चार और पाँच, तीन संख्याएं हैं। तो अनुकूल परिणाम तीन, कुल परिणाम छः, वही एक बटा दो। फिर है एक विषम संख्या। अब विषम संख्याएं वो होती हैं जो दो से भाग ना हो, जैसे एक, तीन, पाँच, इस तरह से एक, तीन, पाँच, सात, नौ। लेकिन बच्चों हम छः से आगे नहीं जा सकते क्योंकि पासे पर छः तक अंकित होता है। तो छः तक हो जाएंगी एक, तीन और पाँच, तीन संख्याएं। तो अनुकूल परिणाम तीन, कुल परिणाम छः, एक बटा दो, ये हो जाएगा।
प्रश्न संख्या चौदह है, बावन पत्तों की अच्छी प्रकार से फेंटी गई एक गड्डी में से एक पत्ता निकाला जाता है। निम्नलिखित को प्राप्त करने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। लाल रंग का बादशाह, फेस कार्ड अर्थात तस्वीर वाला पत्ता, लाल रंग का तस्वीर वाला पत्ता, पान का गुलाम, हुक्म का पत्ता और एक ईंट की बेगम। तो बच्चों ये बड़ा ही इंटरेस्टिंग प्रश्न है, जो सवाल है ये बड़ा ही इंटरेस्टिंग है, बड़ा ही रोचक है। क्यों? क्योंकि इसमें ताश की गड्डियों का जिक्र किया गया है। तो आप ताश तो आप लोग खेलते ही होंगे, ताशों के बारे में तो आपको पता होगा और खेलते हैं तो देखते ज़रूर होंगे। तो फिर भी मैं थोड़ा सा आपको इसके बारे में बता देता हूँ। वैसे इंट्रोडक्शन जो वीडियो था, इसका परिचय वीडियो था, उसके अंदर इस ताश के पत्तों के बारे में अच्छे से समझाया मैंने, तो आप वहाँ जा कर के इसको अच्छे से समझ सकते हैं। फिर भी थोड़ा सा मैं दोबारा आपको रिवाइज कर देता हूँ। कुल जो पत्ते होते हैं वो बावन होते हैं। उनके अंदर तेरह चिड़ी के, तेरह पान के, तेरह हुक्म के और तेरह ईंट के होते हैं। पान का और ईंट का रंग लाल होता है, हुक्म और चिड़ी का रंग काला होता है। इक्का होता है एक, उसके बाद एक गुलाम होता है, सॉरी बेगम होती है, उसके बाद एक बादशाह होता है। तो उसके अंदर जो फेस वाले या हम कह दें कि तस्वीर वाले जो पत्ते होते हैं वो होते हैं, तीन तो होंगे ईंट के अंदर, तीन होंगे चिड़ी के अंदर, तीन पान के अंदर और तीन हुक्म के अंदर। कितने होंगे कुल? बारह। कौन कौन से? सबके अंदर गुलाम, सबके अंदर बेगम, सबके अंदर बादशाह। तो तीन तीन पत्ते सबके अंदर होते हैं तस्वीर वाले, तो कुल हो जाएंगे बारह। ठीक है, तो आइए इसको अब हम हल करते हैं। अधिक ताश खेल चुके हैं हम। कुल पत्ते होते हैं बावन, तो कुल संभावित परिणाम भी हो जाएंगे बावन। अब बच्चों इसने पूछा लाल बादशाह, लाल रंग का बादशाह आने की प्रायिकता क्या होगी। अब देखो उसके अंदर जो बादशाह होते हैं वो कुल होते हैं चार, लेकिन लाल रंग के होते हैं सिर्फ दो, ईंट का और पान का। तो यहाँ पर हमारे पास लाल बादशाह के लिए अनुकूल परिणाम हो जाएंगे दो, क्योंकि दो ही होते हैं बावन के अंदर, और कुल हमारे पास हैं बावन। तो ये आ जाएगा दो से काटने पर एक बटा छब्बीस। सेकंड है, दूसरा पार्ट है फेस तस्वीर वाला कार्ड, यानी फेस वाला या तस्वीर वाला कार्ड की क्या प्रायिकता होगी। अब बच्चों उसके अंदर कुल तस्वीर वाले कार्ड होते हैं बारह, तो बारह अनुकूल हो जाएंगे परिणाम बटे कुल हैं बावन, तो ये आ जाएगा आपके पास तीन बटे तेरह, चार से काट देंगे इसको। अगला है लाल तस्वीर वाला पत्ता। अब बच्चों लाल तस्वीर वाले पत्ते लाल भी हों और तस्वीर भी हो, दोनों चीज़ें, लाल रंग का भी हो और तस्वीर भी हो। अब तस्वीर वाले बच्चों कुल होते हैं बारह, जिसके अंदर से लाल होते हैं तीन और तीन छः, ईंट और पान के, तो छः हो जाएंगे लाल तस्वीर वाले, और कुल है हमारे पास बावन। इसको थोड़ा सा हल कर लेते हैं, तीन से काट दे, तीन दूनी तीन से नहीं कटेगा भाई, तीन से नहीं, इसको हम दो से काट देते हैं, तीन बटे छब्बीस, ये आ जाएगा हमारे पास तीन, दो से काटने पर तीन बटे छब्बीस। फिर है पान का गुलाम। अब गुलाम पान का तो एक ही होगा, सबको पता है तो कि गुलाम पान का एक होगा सिर्फ, तो एक बटे बावन। फिर हुक्म का पत्ता, बच्चों हुक्म के पत्ते होते हैं तेरह, तो कुल परिणाम हमारे पास हो जाएंगे बावन और अनुकूल हो जाएंगे तेरह। फिर ईंट की बेगम, अब बच्चों ईंट की बेगम भी एक ही होती है, कुल बेगम होती हैं चार, लेकिन ईंट की एक, एक बटा बावन। प्रश्न संख्या पंद्रह है, ताश के पांच पत्तों ईंट का दहला, गुलाम, बेगम, बादशाह और इक्का, यानी हमारे सिर्फ पांच पत्ते हैं ताश के, को पलट करके अच्छी प्रकार फेंटा जाता है। फिर इनमें से यादृच्छिक एक पत्ता निकाला जाता है। इसकी क्या प्रायिकता है कि यह पत्ता एक बेगम है। दूसरा, यदि बेगम निकल जाती है, निकल आती है तो इसे अलग रख दिया जाता है और एक अन्य पत्ता निकाला जाता है। इसकी क्या प्रायिकता है कि दूसरा निकाला गया पत्ता एक इक्का है या एक बेगम है। तो बच्चों यहाँ पर हमारे पास सिर्फ पत्ते हैं पाँच, तो यहाँ पर कुल संभावित परिणाम होंगे सिर्फ पाँच। कुल पत्ते बच्चों हमारे पास पाँच हैं, ईंट का दहला, गुलाम, बेगम, बादशाह और इक्का। बच्चों सबसे पहले हमें बेगम की प्रायिकता बतानी है। इन पांच पत्तों में से एक पत्ता निकाला गया है तो क्या प्रायिकता होगी कि जो पत्ता निकाला है वो बेगम होगा। अब बच्चों यहाँ पर देखो इनके अंदर एक बेगम है, तो बेगम के अनुकूल परिणाम हो जाएगा एक, और कुल परिणाम हमारे पास हैं जितने पत्ते हैं, कुल पत्ते पाँच हैं, तो कुल संभावित परिणाम भी कितने हैं पाँच, तो बेगम आने की प्रायिकता हो जाएगी एक बटा पाँच। फिर है सेकंड पार्ट में कि मान लो बेगम आ जाती है तो उसको निकाल के अलग रख दिया जाता है और फिर बाकी पत्तों में से एक पत्ता निकाला जाता है। तो बच्चों जब बेगम आ गई तो उसको एक साइड में निकाल के रख दिया, तो ये बात तो आप समझ गए होगी कि पत्ते अब पाँच की बजाय कितने रह गए, चार।
दूसरा, अब उन पत्तों के अंदर बेगम नहीं है, तब उन चार पत्तों में से एक पत्ता निकाला जाता है, तो उसमें इक्का आने की प्रायिकता क्या होगी? तो बच्चों इन चार पत्तों के अंदर इक्का तो अभी भी है, तो इक्के के अनुकूल परिणाम हो जाएंगे एक और कुल परिणाम होंगे अब चार। क्यों? क्योंकि पत्ते रह गए हमारे पास चार। बी पार्ट में है कि बेगम आने की प्रायिकता क्या होगी? तो बच्चों उसके अंदर से बेगम को हमने निकाल के अलग रख दिया था, उन पत्तों के अंदर बेगम है ही नहीं, तो उन पत्तों के अंदर अगर बेगम है ही नहीं तो फिर आएगी कहाँ से? तो वहाँ पर प्रायिकता हो जाएगी ज़ीरो। क्यों? क्योंकि बेगम के अनुकूल परिणामों की संख्या हमारे पास ज़ीरो है।